दोस्तों, आज मार्केट में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। आप देख रहे होंगे दो तीन दिन से कंटिन्यू मार्केट एक रेंज में था, कंसोलिडेट कर रहा था, बट आज बहुत अच्छा इसने मूवमेंट दिखाया। आज मंथली वीकली दोनों एक्सपायरी था, जिसकी वजह से क्या हुआ, एक बड़ा मूव देखने को मिला। तो आज की इस वीडियो में बात करना चाहूंगी आज किस तरीके से आपको ट्रेड करना था और कल के लिए कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट हुआ निफ्टी bank nifty दोनों के लिए, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले बात करना चाहूंगी निफ्टी के बारे में। दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये है निफ्टी का चार्ट और थोड़ा सा आपको डी टाइम का चार्ट दिखाना चाहूंगी। यहाँ पे यहाँ पे देखिए, ये देख सकते हैं क्या हुआ, एक मुरुबुजू कैंडल फॉर्म हुआ है। ये कैंडल क्या बताता है, इस कैंडल की क्या साइकोलॉजी है कि आज क्या था, बायर का वॉल्यूम था, ठीक है। पूरा देख सकते हैं आप, मॉर्निंग से मार्केट क्या था आपका, पॉजिटिव था। ओके, मॉर्निंग में क्या हुआ था, एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला, जो फोरेक्स टाइम फ्रेम पे एक पैटर्न था जिसके बारे में मैंने कल के वीडियो में बात किया था। ओके, उसके अकॉर्डिंग क्या था आपका, कुछ 22,300 के आसपास का टारगेट था। एग्जैक्टली मार्केट वहीं पे ओपन हुआ और वहीं से क्या किया, बाउंस बैक लिया। ओके, तो मॉर्निंग से ही मार्केट डायरेक्शन क्लियर कर दिया था कि आज एक अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है। आपको ले चलते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे दिखाना चाहूंगी एग्जैक्टली आज किस तरीके से आपको ट्रेड करना था। तो चलते हैं पहले फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे देखिए क्या था, एक गैप डाउन ओपनिंग। यहाँ देखिएगा गैप डाउन ओपनिंग ये, ओके। नेक्स्ट वाली कैंडल क्या था, बियरिश फॉर्म हो गई। बट यहां पे देखेंगे जब इस कैंडल ने क्या किया दोस्तों, यहां पे देखो इस कैंडल का जब हाई ब्रेक हुआ तो लगा कि नहीं मार्केट पॉजिटिव रह सकता है, क्योंकि इसने फर्दर 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो यहाँ पे, यहाँ देखिए, यहाँ पे कंफर्मेशन इसने दे दिया था, ठीक है। इस कैंडल का हाई क्या था, ये था आपका बाइंग प्राइस और लो ये था आपका एसएल, ठीक है। देख सकते हैं एग्जैक्टली बाईस तीन सौ के पास का इसने लो लगाया और यहीं से बाउंस बैक दिया। तो एटलीस्ट इसलिए बार बार कहते हैं कि five minute fifteen minute time frame पे आप देखिए कि इंट्राडे का ट्रेंड क्या है। ऐसा नहीं कि गैप डाउन ओपनिंग हुआ है तो मार्केट में और भी गिरावट होगी, खुलते ही पुट बाय कर लेते हैं, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। जब तक इंट्राडे का ट्रेंड कंफर्म नहीं होगा तब तक आपको ट्रेड करना नहीं होता है। ओके, तो यहाँ पे क्या किया इसने, ट्रेंड कंफर्म किया कि आज क्या है, बुलिश ट्रेंड रह सकता है। और यहां से देख सकते हैं डायरेक्ट दोस्तों, यहां से इसने क्या किया, फर्स्ट जो डिस्टेंस था 22,400 से 22,430 इसको इसने टच किया। मींस कि बहुत अच्छा, यहां पे देखेंगे तो 130 पॉइंट के आसपास का मूव इसने दिखाया, ठीक है। उसके बाद जो सेकेंड मूव था इंडेक्स में, आपको पता आप बहुत सारे ट्रेड कर सकते हैं, तो बट ये होता है जो स्मार्ट ट्रेडर उनके लिए होता है। यहाँ पे देखिए क्विक जो स्कल्पिंग करते हैं उनके लिए होता है क्विक, यहाँ पे एक ट्रेड था बट कोई नहीं दोस्तों, ये तो पिक्चर परफेक्ट बाइंग एक यहाँ पे था और सेकेंड डिस्टेंस ब्रेकआउट यहाँ पे। कल के वीडियो में मैंने कहा था कि मार्केट यदि 22,430 के ऊपर में, कितना 22,430 इसके ऊपर सस्टेन करता है, then there is chances of heavy short covering, ऐसा हमने शॉर्ट वीडियो में कहा था, ठीक है।
अब देखिए जैसे 430 के ऊपर गया ये, यहाँ से आप देखेंगे तो बहुत अच्छा एक अपसाइड मूव, लगभग 170 पॉइंट के आसपास का अपसाइड मूव देखने को मिला। ओके, तो ये ट्रेड आप नहीं भी बनाए फिर भी आपको एक ट्रेड यहाँ पे मिला और नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे मिला, दो बहुत अच्छा ट्रेड था आज। और लास्ट में एक और आपको बताना चाहूंगी, लास्ट में था एक ट्रेड दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे एक बार इसने क्या किया, थोड़ा सा और चर्चा करना चाहेंगे। यहाँ पे देखिएगा, ये यहाँ पे लगा था एक बार बीच में कि थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, बट यहाँ पे क्या हुआ, जाके इसने हाई ब्रेक किया और फिर आपको बाई का मौका दिया था। लास्ट में दोस्तों इस ट्रेड की बात कर रहे हैं, यहाँ पे इसने 15 मिनट टाइम फ्रेम पे क्या किया, इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म किया और सेलिंग का मौका दिया लास्ट में, बिल्कुल लास्ट टाइम में यहाँ पे देख सकते हैं। तो जब तक सेलिंग कंफर्मेशन नहीं होता है, ट्रेंड रिवर्सल नहीं होता, तब तक आपको दूसरे ट्रेंड में नहीं जाना होता है, ठीक है। मीन्स कि यहाँ से बाय में था और ऊपर यहाँ पे एक सेलिंग का इसने दिया था। ओके, तो चलिए आज बहुत अच्छा मूव देखने को मिला, इसलिए बार बार कहते हैं कि ऐसा नहीं कि डेली इंडेक्स के अंदर आपको ट्रेड करना है, जब आपको मूवमेंट अच्छा मिले उसी टाइम में ट्रेड कीजिए, क्योंकि यदि आप ऑप्शन बायर हैं तो आपको एक अच्छा मूवमेंट चाहिए होता है, ठीक है। कहीं भी कंसोलिडेट, जब मार्केट कंसोलिडेट करता है उस टाइम में बिल्कुल ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए, और ऐसा नहीं कि डेली आप ट्रेड करो, आप अवॉइड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करना चाहूंगी कल के लिए, कल निफ्टी किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखिए ये है डेली टाइम फ्रेम का चार्ट, ओके, और यहाँ पे MACD पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यदि कल के दिन MACD क्रॉस कर जाता है ऐसे ऐसे ही, ठीक है, तो यहाँ पे एक पॉजिटिव सिग्नल आएगा, अकॉर्डिंग टू इंडिकेटर मार्केट क्या होगा, पॉजिटिव, ठीक है। सेकेंड थिंग, थोड़ा सा आते हैं अदर टाइम फ्रेम पे। एक तो यहाँ पे भी क्या होगा दोस्तों, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट, यदि इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है देन यहाँ पे देखिएगा आज का जो हाई है, हाई कितने का था, 22,624 का, 22,624 ये था आज का हाई। यदि ये हाई ब्रेक होता है तो अगेन यहाँ पर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है और निफ्टी एक new all time high touch कर सकता है। ओके, देखिए अब थोड़ा सा चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे, क्योंकि आपको सारा टाइम फ्रेम देखना होता है किस टाइम फ्रेम पे चार्ट क्या कह रहा है, ठीक है। अब देखिए 30 मिनट टाइम फ्रेम पे ये क्या कह रहा है, 30 मिनट पे यहाँ पे एक सेलिंग पैटर्न फॉर्म है। हो सकता है आज जो 300 पॉइंट के आसपास का जो उछाल देखने को मिला तो थोड़ा सा मे बी कल क्या हो, खुलते एक डिप ले सकता है। तो उस टाइम में यदि आपको मौका मिले, ठीक है, यहाँ पे देखिएगा यदि निफ्टी कंटिन्यू 22,600 के नीचे रहता है, ठीक है, मीन्स के ओपन हुआ ये मार्केट इसी के आसपास में 22,590 या 600 के आसपास में ओपन होता है और कंटिन्यू इसके नीचे रहता है, तो एक बार हो सकता है कि 30 मिनट टाइम फ्रेम पे जो पैटर्न फॉर्म है यहाँ पे इवनिंग स्टार, इसके अकॉर्डिंग ये 22,500 आ सकता है। मीन्स कि खुलते ही आपको सेलिंग का मौका ये दे सकता है, ठीक है। बहुत बड़ा सेलिंग नहीं बोल सकते यहाँ पे, ठीक है, लेकिन अकॉर्डिंग टू 30 मिनट टाइम फ्रेम एक डीपीए ले सकता है। ओके, सेकेंड थिंग, यदि ये क्या करे, खुलते ही ओपन होते ही 22,600 के ऊपर सस्टेन करता है तो फिर मैक्सिमम चांसेस होगा क्या, डेली के अकॉर्डिंग ये क्या करेगा, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे डिस्टेंस ब्रेकआउट ये दिखा सकता है और मार्केट स्लोली इस तरीके से ऑल टाइम हाई को टच कर सकता है। ठीक है, तो मार्केट की ओपनिंग काफी इंपॉर्टेंट होती है। जब मार्केट ओपन होगा उस टाइम में ध्यान दीजिएगा क्या हो रहा है, क्या गैप ओपन कर रहा है मार्केट या 22,600 के आसपास में कर रहा है, ठीक है, और करने के बाद क्या कर रहा है, सस्टेन कर रहा है या सस्टेन नहीं कर रहा है, तो जो भी होगा आप वहां पे ट्रेड बना सकते हैं। कहने का ये हुआ कि यदि 30 मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग बनता है ट्रेड तो आप वहां पे सेल कर सकते हैं, या डेली के अकॉर्डिंग बनता है तो फिर आप वहां पे बाय ऑन डिप के स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं। बट इस पे जरूर ध्यान दीजिएगा MACD पे। दोस्तों बात करना चाहूंगी bank nifty के बारे में, तो bank nifty में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मुरुबुजू कैंडल फॉर्म हुआ है। क्या है? मुरुबुजू कैंडल। मुरुबुजू कैंडल क्या बताता है, यहाँ पे क्या था आज, वॉल्यूम था, किसका, बायर का वॉल्यूम था। वॉल्यूम के साथ मार्केट में तेजी देखने को मिली है। ओके, कल के वीडियो में हमने कहा था कि यदि क्या करे 48,100 के नीचे रहता है तो वहां से फर्दर स्लोली 48,000 और फिर ये स्लोली 48,000, 47,700 के आसपास आ सकता है। एग्जैक्टली आज जो ओपनिंग हुई थी गैप डाउन, वो कहाँ पे 47,775 कुछ ऐसे ही इसकी ओपनिंग उसी के आसपास में हुई थी। मीन्स कि जो टारगेट हमने दिया था एग्जैक्टली वहीं पे ओपनिंग ही हुआ। अब देखिए टारगेट तो आ गया सेलिंग वाला, ठीक है, तो जब सपोर्ट के पास में ओपन हुआ तो उसके बाद हमें क्या करना है, क्या पुट बाय करना है या यहाँ पे बाय करना है, तो वो आपको डिसाइड करना होगा। ठीक है, तो चलते हैं अगेन स्मॉल टाइम फ्रेम पे, समझते हैं थोड़ा सा। दोस्तों यहाँ पे 5 मिनट पे चलते हैं, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा इसको मिनिमाइज करते हैं। यहाँ देखिएगा ये 5 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है और इसके बाद 15 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट देखिए। फर्स्ट कैंडल ही बहुत तेजी से ऊपर आ गया था, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट कैंडल ही सपोर्ट के पास से बस तेजी से नीचे आया और ये क्या किया दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं जो 48,200 का लेवल था इसको इसने टच किया। ओके, तो तेजी से जिसने ट्रेड लिया होगा उसको तो बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला होगा। ओके, सेकेंड थिंग, सेकेंड जो ट्रेड था दोस्तों इसमें डिस्टेंस ब्रेकआउट पे, ठीक है, कहाँ पे था, डिस्टेंस ब्रेकआउट पे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसने परेशान किया, ये जो लेवल है ना यहाँ पे थोड़ा सा ये परेशान किया है, ठीक है, क्योंकि आप, आप देखोगे यहाँ पे जो यहाँ पे अगेन इसने ट्रेड करने का मौका दिया रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे, बट इसने ऐसा हिट किया, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं इसका लो ब्रेक है। ओके, तो होता है इंट्राडे में कभी-कभी होता है, बट सेकेंड जो मूव दोस्तों यहाँ पे इसने दिया था ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट का, यहाँ पे देख सकते हैं इस कैंडल का हाई ब्रेक होने पे बाय करना था यहाँ पे, और फिर बहुत अच्छा मूव मिला, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो दो मूव पिक्चर परफेक्ट था यहाँ पे, ठीक है। और लास्ट में दोस्तों सेलिंग का ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे लास्ट में मैंने ये भी अपडेट कर दिया था टेलीग्राम चैनल पे जब इसने इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म किया। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ठीक है एक एसएल तो यहाँ पे हिट किया, बट उसके बदले में आपको इसने यहाँ दोस्तों इसके बाद ये और फिर ये मूव दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आज इंट्राडे में ट्रेड करना था। अब यहाँ पे थोड़ा सा बात करना चाहूंगी कि नेक्स्ट डे क्या हो सकता है, कल के दिन bank nifty किस तरीके का मूव दिखा सकता है। देखिए एक बात यहाँ पे बोलना चाहूंगी, मैंने अपने क्लास में स्टूडेंट को बोल दी थी, जब मार्केट यहाँ पे आया था ना, निफ्टी हो चाहे bank nifty हो, तो मुझे उसी टाइम लग गया था ये जो डीप है ना, ये दोस्तों इलेक्शन से पहले का डीप है, ठीक है, बाइंग के लिए। ये मैंने पहले स्टूडेंट को बोल दिया था, ठीक है, यहाँ पे यूट्यूब पे नहीं बोले थे बट मैंने वहाँ पे पहले ही बोल दिया था। एग्जैक्टली वही आप देख सकते हैं, यहाँ से मार्केट बिल्कुल रिवर्स हो गया है, ओके। तो कल क्या करना है आपको, कल अगेन ध्यान देना है इस पे MACD पे, यदि ये क्रॉस कर जाता है तो फिर ऐसे यू टर्न ऐसे, ठीक है, यहाँ पे एक पॉजिटिव सिग्नल आ जाएगा बाइंग का, मीन्स कि अकॉर्डिंग टू इंडिकेटर मार्केट आपका बुलिश, ओके। सेकेंड थिंग यहाँ पे देखिएगा, ये दोस्तों ये क्या होगा, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट। यदि इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो अगेन मार्केट क्या करेगा, ऐसे ऊपर जा सकता है। सेकेंड थिंग, एक बात और याद कीजिए आप लोग, हमने कहा था ये गैप फिल हो सकता है यदि कंटिन्यू 48,200 के ऊपर सस्टेन करता है तो ये गैप फिल कर सकते हैं, forty two, sorry, forty eight five hundred जा सकता है। एग्जैक्टली आप देख सकते हैं इसने गैप फिल कर दिया, ठीक है। अब देखिए यदि क्या हो, ये हाई ब्रेक होता है तो फर्दर यहां से रेजिस्टेंस ब्रेकआउट और bank nifty भी again new all time high को टच कर सकता है, ठीक है। तो इसमें भी देख लेते हैं क्या छोटे टाइम फ्रेम में कुछ फॉर्म हुआ है या नहीं हुआ है। तो थोड़ा सा बात करेंगे यहाँ पे आवरली पे दोस्तों, तो कोई पैटर्न फॉर्म नहीं है। 30 मिनट पे एक इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म है, ओके। तो यहाँ पे देखिएगा आप लोग थोड़ा सा, यदि bank nifty क्या करे कंटिन्यू 48,550 के नीचे, 550 के नीचे रहता है तो फिर क्या होगा, ये जो इवनिंग स्टार पैटर्न है इसके अकॉर्डिंग एक बार ये डीप ले सकता है। यहाँ से ये 48,300, 350 से 48,300 आ सकता है। और यदि ये 48,550 के ऊपर जाता है तो फिर मैक्सिमम चांस होगा रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखा सकता है। और साथ में आपको देखना है यदि डेली पे MACD क्रॉस कर जाता है तो क्या होगा, और भी जो पॉसिबिलिटीज है वो क्या होगी, बढ़ जाएगी, ठीक है, अपसाइड जाने का। तो आपको देखना क्या है, क्या ये 48,550 के ऊपर सस्टेन करता है या नीचे। ऊपर सस्टेन करेगा तो फिर ये बाइंग का मौका देगा, और इसके नीचे गया तो आपको खुलते ही ये एक सेलिंग का मौका दे सकता है। अब bank nifty के लिए 48,250, 200 से 300 आप कह सकते हैं, ये क्या हो जाएगा, एक सपोर्ट जोन हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं कल के दिन क्या होता है। ओके दोस्तों, यहाँ पे बात करना चाहूंगी इन्फोसिस के बारे में ही। आज भी इन्फोसिस में बहुत अच्छा बाइंग था क्योंकि ओपन लो सेम था। ओके, इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे तो इन्वर्टेड हैमर पैटर्न भी फॉर्म है। तो अभी भी जो इन्फोसिस है वो क्या आपका बाय ऑन डिप है, और अपसाइड टारगेट की बात करेंगे तो लगभग 1470 के आसपास का इसका टारगेट है। तो ओवरऑल ट्रेंड की बात करेंगे तो इन्फोसिस का ट्रेंड क्या भी पॉजिटिव है, बाय ऑन डिप के स्ट्रेटेजी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। दोस्तों जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आपको बताया। आपको ट्रेड करना होगा खुद एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।